दुख भरी दुनिया में आसु में बहता रहा दुख भरी दुनिया में आसु में बहता रहा फुण्धे कई सहारे मैंने फिर भी बे सहारा रहा दुख भरी दुनिया में दुख भरी दुनिया में खुशी दिल में मेरे दौलत थी सब कुछ था ना थी खुशी दिल में मेरे दुनी बहत शाती में फिर भी दिल अशात रहा दुख भरी दुनिया में आसु में बहता रहा दुने कई सहारे में फिर भी बे सहारा रहा दुख भरी दुनिया में येशू से ये ना देखा गया आसु को मेरे पॉँच दिया येशू से ये ना देखा गया आसु को मेरे पॉँच दिया शांती से दिल भर दिया वो ही सच्चा की नारा मिला दुख भरी दुनिया में आसु में बहाता रहा दुने कई सहारे मेंने फिर भी भे सहारा रहा दुख भरी दुनिया में प्रभी येशू मसी के मदुना में आप सबको जय मसी की जवानों के संक्ला में आप सबका सौगत है हम बात कर रहे हैं जवानों के लिए और जवानों के लिए बात कर रहे हैं तो परमेश्व का वचन जवानों के लिए क्या कहना चाहता है ये सारी बाते हम परमेश्व के वचन से सीख रहे हैं परन्तु आज हम बात करेंगे खुबसूरती के विश्य में हाँ जिया, अक्सर इंसान खुबसूरत बनने के लिए कुछ ना कुछ करता रहता है बहुत सी बातों को वो करता रहता है परंतु खास और से मैं बात करूँगा जवान भेनों के लिए वो अक्सर competition करती हैं कि मैं सुन्दर हूँ, मैं सुन्दर हूँ किस विशे में सुन्दर हैं, क्या है ये सुन्दरता क्या जानते हैं आप इस सुन्दरता के विशे में हाँ मैं सुन्दर हूं के विशे में एक पत तो जरूर बाइवुल में आया है और मैं चाहूंगा कि मैं उस पत को पढ़ना चाहूंगा स्रेश गीत और उसका पहला अध्याय और उसका पांच पत यहां लिखा हुआ है हे यरुशलम की पुत्रियों मैं काली तो हूँ परंतु सुन्दर हूँ केदार के तंबो के और सुलेमान के परदो के तूले हूँ यहां पर परमेश्व का बचन यह बता रहा है वो कह रही है कि मैं सुन्दर तो हूँ परंतु यह दुलहन की बात है मैं काली तो हूँ परंतु मैं सुन्दर हूँ काली होने का मतलब क्या होता है वो ये बताना चाहती है कि मेरा रंग रूप उपर से चाहे जैसा भी क्यों न हो परंतु मैं अंदर से सुन्दर हूँ मेरी बहनों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यदि आप अंदर से सुन्दर नहीं है तो आपकी कोई भी सुन्दरता देखने लैक नहीं है आप कितनी भी उपर से सुन्दर क्यों नहीं हो और इस सुन्दरता को पाने के लिए अक्सर हमने देखा है क्या होता है कि आप बीटी पैलर में जाते हैं बीटी पालर में जाकर आप अपनी स्कीन को खोब रगड़ा आते हैं और यहां तक कि वो इस्कीन जो है वो बिकार हो जाती है और बहुत से बहुत सी मोटी रकम हम दे कर आते हैं बहुत सा पैसा हम दे कर आते हैं और जब यह पैसा हम दे कर आते हैं तो यह पैसा कहा जा रहा ह कौन देखता है सुन्दर्ता ये सुन्दर्ता कब तक आपकी बनी रहेगी कब तक आप सुन्दर्त दिखाई देती रहेंगे दस साल, 20 साल, 30 साल, 40 साल तक, उसके बाद ये सुन्दर्ता कहा जाएगी, कौन इस सुन्दर्ता को देखने वाला होगा, यदि आपके मन की सुन्दर्ता होगी, यदि आपका आमन अंदर से सुन्दर होगा, यदि आप अंदर से सुन्दर होएगी, तो आप जब तक जीवित रहेंगी लोग आपको चाहेंगे आप जब तक जीवित रहेंगी लोग आपको देखेंगे आप जब तक जीवित रहेंगी लोग आपकी बातों को सुनेंगे आपके साथ बैठना पसंद करेंगे परन्तु यदि यह सुन्दरता सिर्फ कुछ पलो की है तो कुछ बहुरें आक आप अपनी सुन्दर्ता किसको दिखाएंगे ये शया कि पुस्तक में परमेश्वा का वचन इस बात को बताता है कि सुन्दर्ता तो व्यर्थ है यह सुन्दर्ता यह संसार की सुन्दर्ता जो है वो व्यर्थ है परमेश्वा ने मुझे और आपको अपनी समानता अपने सरू नहो परमतु हम सुन्दर हैं क्यूं क्यों कि परम ais вот के सरूप में हम सरजी गये हैं मैंने देखा आइ बहुत सी बेनों को वह लंबे लंभे नाखुन करती है काई के लिए लंबे लंबे नाखुन होते हैं ऐसा लगता है जैसे किसी को नोचने के लिए हो उसके उपर नील पॉलिश करके बिल्कुल उनको लाल कर देती हैं ऐसा लगता है जैसे किसी के अंदर उन्होंने नाखुन को किसी की बॉडी में घुसड़ा और निकाला तो वो लाल हो गए हो बिल्कुल लाल चटक हो जाते हैं ऐसा लगता है जैसे अभी खोन पी करा रहे हैं बहुत सी बेहनों को तो मैंने ये देखा है शैद हो सकता है आपने देखा होगा बहुत से पेपर में एक एड आता है उसमें लिखा होता है आप कितने बुद्धिमान हैं आप कितने बुद्धिमान हैं यानि दो तस्वीरे दी होती हैं और उन तस्वीरो लगता है ये गलतियां ढूना ऐसे हमारी जवान बहने और जवान भाई जो हैं परमेश्वा के उसमें गलतियां ढूनते हैं क्यों वो कहते हैं परमेश्वा ने कान में एक छेद बना कर बहुत बड़ी गलती करी है एक छेद से क्या होता है सिर्फ उससे सुनाई तो देता है उससे सुन्दरता कहां आती है। उन्होंने क्या करा? एक छेद यहां पर कर लिया। मगर यहां तक बसनी रहे। बहूत सी बहनों ने तो कई छेद एक ही कान में करा रख़े हैं। एक कान में कई छेद, इस कान में कई छेद। यानि बहुत से च्छेद हो गए और उसमें बालिया लटका रखी है क्या हो गए इन कानों को च्छेद कराने यानि यह बताना चाहती है कि परमेश्वा ने एक च्छेद बनाकर गलती करी है यह गलती है परमेश्वा की इसलिए और भी च्छेद इस कानों में होना चाहिए मेर वह रहाँ में आपने कानों पूझ यह कि वो इस तरीके का सिंगार करें क्योंकि परमेश्वा का वचन इस बात को बताता है कि लड़के यानि पुरुष और तो के कपड़े ना पहने और इस तरीया पुर्शों के कपड़े ना पहने आज तो समझ में नहीं आता है कि कौन लड़का है और कौन लड़की है सारे से आपकी तारिफ नहीं हो रही है परंतु बढ़ावा मिल रहा है वेविचार को बढ़ावा मिल रहा है बुराई को और दूसरी चीज तन पे कपड़े जो है वो छोटे होते चले जा रहे हैं बाल जो है वो कटाग कड़ गये हैं परमेश्वर यह नहीं चाहता है क्या परमेश्वर का वचन कहता है कि संसार की चीजों से नहीं यह तरह तरह के बाल गूंदना तरह तरह की हैरेस्टैल बनाना यहां पर लटे लटकाना और बहुत सी चीज़े होती है इससे शोबा नहीं आती है परमेश्वर कहता है यदि आप संदर बनना चाहते हैं तो आप संकोच के साथ भले कामों को करते रहें तो आप संदर होगा जिसको परमेश्वर आपकी सुन्दर्ता को हमेशा निहारने पाएगा परमेश्वर आपकी सुन्दर्ता को हमेशा देखने पाएगा और आनन्दित होगा कि ये मेरा बेटा और ये मेरी बेटी जो है वो अंदर से सुन्दर होना चाहिए क्योंकि जब तक हम अंदर से सुन्द सुन्दर नहीं है हमारी सुन्दरता होड़ लगी हुई है कि मैं सुन्दर हूँ मैं सुन्दर हूँ हर एक अपने आपको सुन्दर बनाने चाहता है हर एक भाई अपने आपको स्मार्ट दिखाना चाहता है वह बैड लिफ्टिंग करता बॉड़ी बनाता है और जैने क्या क्य के विरुद में जाता है परमेश्वा के विरुद के वच्चन जो परमेश्वा का वच्चन कहता है उसको ना मान कर वो वो बाते करता है जो नहीं करनी चाहिए बेहनों के बाल जो है लिखा है परमेश्वर का वचन कहता है कि बाल जो है उसकी शोबा है इस्तरी की शोबा है और आज इस्तरियां बाल कटा के घुमती हैं क्यों बाल कटा के घुम रही हैं क्या बात है अच्छा परमेश्वर ने सहथ बाल इस्तरियों के लंबे-लंबे करे ये बुरा करा परमेश्वन ने, ये अच्छा नहीं था, इसलिए उन्होंने बाल कटा लिये हैं, और बहुत से भायों को मैंने देखा है, बहुत से बुजुर्कों को, मैं बुजुर्कों की भी बात यहां पर करना चाहूंगा, बुजुर्क एक बहुत बड़ी गलती करते है परमेश्वन का वचन कहता है, कि कोई अपना बाल ना तो काला कर सकता है, और ना सफेद कर सकता है, मगर हमारे बुजुर्क, वो ये सोचते हैं, कि हम कभी बुढ़े लगई ना, हम कभी बुढ़े दिखई ना, हम बुजुर्क होई ना, परन्तु ऐसा हो नहीं सकता है, लि इतनी जिंदगी दी है आपने क्या करा रहे परमेश्वा कैसी बात कर रहे हैं आप कौन ऐसा है कि जो बाल काले करा नहीं सकता है उन्होंने क्या करा उन्होंने काला पेंट लगा लिया काला पेंट लगा कर और वो जो हैं अपने बालों को काला करा लेते हैं क्यों यह परमेश बाल अपने फैशन के अनुसार वो लाल बाल करा लेते हैं ऐसे लगता है जैसे वो मुर्गे की जो पूच होती है उसके समान वो बाल लगने लगते हैं बिलकुल बेकार बद्दा इंसान दिखाई दे राज आज इंसान सोच रहा है कि मैं सुंदर हूं मैं मेरे प्यारे भाई प्रिष्टि से देखा जा रहा है कोई आपकी तारीफ नहीं कर रहा है मगर मन की सुंदरता है तो सब आपकी तारीफ करेंगे परमेश्वा का वचन इस बात को बताता है मैं चाहूंगा पहला पत्रस और उसका तीन अध्याय और उसका तीन और पांच पद यहाँ पर प्रमेश्वा का वचन फिर कहता है तुम्हारा सिंगार दिखाव्टी ना हो अर्थाद बाल गूंदना और सोने के गहने या भाती-भाती के कपड़े पहनना वरन तुम्हारा चिपा हुआ और गुप्त मनुस्तव नम्रता और मन की दीनता की अविनाशी सजावर से सुजाती प्रमेश्वा की द्रिष्टी में इसका मूल बड़ा है पूरुब काल में पवित्र इस्त्रियां भी जो परमेश्वा पे आशा रखती थी अपने आपको इसी रिती से समार्ती और अपने अपने पती के अधिन रहती थी जिया परमेश्वा का वचन कह रहा है कि तुम्हार सिंगार दिखावटी ना हो दिखावटी यह साब दिखावटी देने वाला बात आज बहुत सी बहनों ने अपने चहरे का सिंगार करकर के अपने चहरे की लीपा पोती करकर के अपने चहरे की दशा को बिगाड लिया है यदि आज वो सिंगार ना करें तो उनका चहरा इतना बुरा लगता है कि देखने लाइक है आप जानते हैं चहरे पे जगा जगा स्पोर्ट हो गए हैं क्यों ये बहुत ज़ादा से अपने चहरे को सुन्दर बनाने की कोशिश में हो गए हैं आप जो है जब तक आप मेकब नहीं करेंगी तब तक आप अच्छी दिख तो चेहरे को बिगाल लिया है और बिगाल कर विनाश के कगार पर पहुंच गए हैं मगर पुराने समय की इस्त्रियां जो थी वो प्रभू में थी वो ऐसा सिंगार नहीं करती थी उसमय तो कोई वीट्वी पालर नहीं था मगर उस समय भी लोग उनकी सुन्दर्ता को देखकर उनकी सधारन इस्त्रियां थी सधारन रहने वाली थी कोई मेकब उनके उपर नहीं था परंतु लोग मोहित होते थे आप जानते हैं मैं आपको एक बड़े चंबे की बात बताना चाहता हूं उत्पत्ती की पुस्तक मेरे साथ अगर आपके पास बैबुल है निकाल लीजे और उसका 12 अध्याय और उसका 14 और 15 पद यहां पर मैं पढ़ना चाहूंगा कि जिस समय एबरहेम जो था वो मिस्र में गया अपनी पतनी के साथ और आपको इससे पहले कि मैं एबरहेम की पतनी सारा के बारे में बात करूं मैं एक बात बताना चाहता हूं कि जिस समय एबरह मिस्र में गया है तो सारा उस समय 65 वर्ष की थी और जब मिस्र के राजा ने देखा सौरी मिस्र के लोगों ने देखा तो जानते हैं क्या कहा आई यह मैं पढ़के ही सुनाता हूँ आपको उत्पत्ती 12 दिहाए और उसका 14 और 15 पद फिर ऐसा हुआ कि जब अबराहिम मिस्र मे के घर पहुचाए गई वाँ 65 वर्ष के इस्त्री एक माइने रखता है वो इतनी सुन्दर है कोई मेकब नहीं है क्योंकि उस समय तो बीटी पालर ही नहीं हुआ करते थे आथ तो जगा जगा पे कोने कोने पे बीटी पालर खुर गए गली महलों में बीटी पालर खुर गए जिसे देखो वो बेहन जो है बीटी पालर खुरे बैठी है क्योंकि उनको यह पता है कि आज सब अपने आपको सुन्दर बनने की होड में वह हमारी दुकानों पर आएंगे और उनकी दुकाने खुब चल रही है खुब मोटा मोटा पैसा देकर उनको आ रहे हैं परंतों ज होता है मार अगर परमेश्वा का वचने कहता है कि उस समय कोई भी वीटी फालर नहीं था जब सारा को लोगों ने देखा एक 65 बर्स की बुडिया को एक 65 बर्स की औरत को उन्होंने देखा कि वह बहुत ही सुन्दर है पता है कैसे मेंटन किया होगा उसने अपने आपको में मेंटन नहीं किया परमेश्वा ने उसको मेंटन किया जानते हैं क्यों परमेश्वा की सुन्दर्ता से भरी हुई थी क्योंकि परमेश्वा की सुन्दर्ता उसके अंदर बसी हुई थी क्योंकि परमेश्वा की सुन्दर गुर्ण उसके अंदर बसी हुए थे और इसलिए व मिस्र में इत्ती इस्त्रियां होएंगी मैंने तो सुना है कि मिस्री जो इस बहने होती है वो बहुत सुन्दर होती है परंतो यहां पर परमेश्वा का वचन कह रहा है कि वहां पर जो मिस्रियों की बेटियां है और बहुए हैं और पत्नियां हैं वो सुन्दर नहीं दिखाई थी इसलिए वो उसको हासिल नहीं कर पाया क्योंकि वो परमेश्व की बेटी थी और परमेश्व की सुंदर्ता उसमें वास करती थी परमेश्व की सुंदर्ता को कोई छूने नहीं पाएगा परमेश्व की सुंदर्ता को कोई नाश करने नहीं पाएगा इसलिए जो मिसर का र परमेश्वा का वचन बताता है अयूब की फुस्तक के बारे में उसका 42 अधियाय उसका 13 और 14 पादि यहां पर पढ़ना चाहूँगा। परमेश्वा का वचन बताता है कि अयूब की बेटियों के समान कोई बी इस्तरी जो थी उस इलाके में उस शहर के अंदर उन बेटियों के समान सुन्दर नहीं थी। पॉडर और क्रीम खरिदती थी। अपना बहुत सा पैसा वो समान खरिदने में लगाती थी। पॉडर को और सुन्दरता की चीजों को खरिदने में लगाती थी। ऐसा था। जी नहीं ऐसा नहीं था। उनकी बेटियों की सुन्दरता औरिजनल थी। उनकी बेटियों की सुन्दरता अंदर से थी। इसलिए परमेश्वा ने उनके भारी रूप को भी सुन्दर बना के रखा था। क्योंकि उनके विचार सुन्दर थे, उनके काम सुन्दर थे, उनकी बाते सुन्दर थी, उनका उठना बैटना सुन्दर था, उनका चाल चलन सुन्दर था, उनका देखना सुन्दर था। और इसलिए वो सुन्दर थी। आज यदि आपका बोलना, आपका देखना, आपका उठना बैटना आपका चाल चलन अगर सुदर है यदि आप अंदर से सुदर है तो सई में आपका रंग रूप कैसा भी क्यों न हो आप वह सबसे ज़्यादा सुदर है आपने देखा होगा ब्रह्मान्ड सुदरी जिसको कहते हैं बहुत से देश की सुन्दरी बनती हैं चुनी जाती हैं ये सब चुनी जाती हैं मगर आप इनके सुन्दरता के आगे नहीं है यदि परमेश्व की सुन्दरता आपके अंदर हैं इनके सुन्दरता को आद बहुत सी इस्त्रियां ब्रमान सुन्दरिस चुनी गई होंगी कौन किसको जान परन्तु जो परमेश्वय की बेटीयां हैं उने सब जानते हैं और उनकी संदरता की प्रिसंसा होती है में एक और इसत्री के बारे में बताना चावगा दो हैं एसतर के पुस्तक उसका दो अध्या है उसके पंद्रा से सत्रह पत्तक यहां लिखे हुआ है जब मोध्य मुद्रेक के चाचा अभी हेल की बेटी एस्तर जिसको मुद्रेक ने बेटी मान कर रखा था उसकी बारी आई कि राजा के पास आये तब जो कुछ इस्त्रियों ने प्रभंदक राजा के खोजे हेगे ने उसके लिए ठराया था उससे अधिक उसने और कुछ ना मांगा जितन परमेश्रक की सहनसीलता परमेश्रक का सहियम परमेश्रक विश्वास सब कुस उसके चैरे से जलक रहा था सिरिप लीपा पोती नहीं चमक रही थी सब कुछ जो परमेश्रक के खूबियां थी वो उसके अंदर से उसके चैरे से जलक रही थी और इसलिए जितनों ने देखा सब ने उसकी प्रेसंसा की और आगे लिखा हुआ है यूं एस्तर राजभवन में राजा चारे के पास उसके राज के साथमे वर्ष के तेवेत नामक दसमे महने में पचाए गई राजा ने एस्तर को और सब इस्तरियों से अधिक प्यार किया और अन्सब कुआरियों से अधिक उसके अनुग्रह और किर्पा की दिरिश्टी उस पर हुई इस कारण उसने उसके सिर पर राज मुकुट रखा और उसको वाशिती के इस्थान पर पत्रानी बनाया बहुत सी इस्त्रियां थी उसके राजा के लिए एक पत्रानी चुने के लिए आई थी उसकी राणी बनने के लिए आई थी परंतु परमेश्व का वचन यह बताता है जो बात एस्तर में थी वो किसी में नहीं थी क्योंकि एस्तर पत्रानी चुनी गई थी एस्तर के अंदर वो खुमलता थी एस्तर के अंदर वो फ्रेम था परमेश्र का एस्तर के अंदर वो इसने था परमेश्र का एस्तर के अंदर परमेश्र की आदर और मान समान वाली बाते थी पहले काम को करने के लिए उसके अंदर इच्छा थी उसके अंदर ये सब थी और इसलिए वो रानी बनी और एक उचे पत पर कई और परमेश्वा का वचन ये भी बताता है कि उसने अपने बहुत से लोगों को जो है बचाया भी पूर्व काल की इस्तिया ऐसे रहती थी आज आप कहेंगे कि जमाना बदल रहा है मगर जमाना कितना भी बदल जाए मेरे प्यारे भाईयों भेनों परमेश्वा का वचन नहीं बदलता परमेश्वा का वचन कहता है कि मैं अब से लेकर युगानियुक तक एक सा हूं परमेश्वा का वचन आज भी पहले भी आज भी और हमेशा तक एक सर हैगा वो एक सी बात ही कहता रहेगा इसलिए परमेश्वर में अच्छा बने यहां तक परमेश्वर का वच्छन क्या कहता है आज की सुन्दर्टा के विशे में वो क्या कहता है यशाया की पुस्तक और उसका तीन अध्याय मैं पढ़ रहा हूँ उसके सूलमे पद में यौवा ने यूँ भी कहा है क्योंकि सियों के इस्तरियां घमंड करती और सिर उचे किये आखे मटकाती और घुंगरों को चमचमाती और ठुमटमाती चलती है इसलिए प्रभू यौवा उनके सर को गंजा करेगा और उनके तन को अपने सुंदर्ता को लेकर बहुत जादा घमंड है इतना घमंड हो गया है और परमेश्व का यह वचन पूरा हुआ है कि वो उनके सर को गंजा करेगा आज इस तरी गंजी हो गई है और वो कहता है उनके तन को अगुराएगा यानि उनके तन को नंगा दिखाएगा और सह उन्होंने अपने बड़ों की इज़त को अपने परिवार की इज़त को अपने घराने की इज़त को डुबो के रख दिया है ऐसे बाहियात कप्रे पहन कर परमेश्व का वचन यह कहता है क्यों क्योंकि यह इस तरिया परमेश्व में नहीं है इनका सिंगार परमेश्व में नहीं है इनकी सोच परमेश्वार में नहीं है और इसलिए परमेश्वार का वचन इस बात को बताता है यह आगे बताता है उस समय आप आगे पढ़ लीजेगा वो कहता है कि उस समय सारी चीजों की सारी चीजों की इनकी शोबा को वो दूर करेगा और इनकी सारी शोबा को और और चितनी भी इनकी सुन्दर्ता है वो दाग में बदल देगा यह परमेश्व का वचन बताता है आज क्या शोभा है कुछ सुन्दर्ता नहीं है वह सब बेकार की बाते हैं यह यह दिस इस तरियां जो है घर को मेंटन करने वाली नहीं है घर को घर के कामकाज में निमपूर नहीं है किसी बातों में निंपूर नहीं है तो वह सब ब्यार्थ है और परमेश्व केह रहा है कि ऐसे इस्तियों से कोई फैदा नहीं है और इसलिए वो कहता है कि वह अपने आपको सुंदर बनने की अपनी प्रसंसा करवाने पे तुली हुई है बलकि उनकी बेश्टी ही होती है और करप्शन जादा होता है आप देख लीजे कि से बहुत से जो हैं बलतकार के केसिस बहुत जादा आते हैं क्यों क्योंकि वो दूसरों को रिजाने के लिए अपना सिंगहार करती हैं दूसरों को उकसा के लिए सिंगार करती हैं मेरे प्यारी भेनों आप इन बातों से कुछ नहीं रखा है अब हम परमेश्वा की इजट है और इस इजट को बना के रखना है इस सुंदर्ता को बना के रखना है और मन की सुंदर्ता को निखार करना है ताकि सच में जब हम बुड़े भी हो जाए तब भी लोग हमें सुन्दर कहें, तब भी हमें सुन्दर समझें, और हमारी सुन्दरता बरकरार रहें, हम 110 साल के भी हो जाएं, तब भी हम सुन्दर बनें, लोग हमें सुन्दर कहें, और हमारी सुन्दरता की प्रसंसा करें, क्योंकि हमारी सुन्दरता उपर की नहीं, के पास आते हैं खास्तोर से अपनी चवान भेनों को तेरे पवित्र हातों में सौपते हैं प्यारे प्रभुजी ये उपर से नहीं ये अंदर से सुंदर बने और ये सुंदर इनकी निखार होती जाए और इस सुंदर्ता की प्रसंसा होने पाए प्यारे प्रभु लोग तारी भाईयों को भी तेरे हाथ में सौपते हैं कि वो भी अंदर से सुन्दर बने प्यारे प्रभुजी ये सारी प्रात्ना दनिवाद के साथ प्रभु येश्यो मसीनास्री के नाम से मांगते हैं आमेन अजयो मसीनास्री के सारी के सारी प्रात्ना मांगते हैं से जढ़ हैं